Hello everyone, welcome to a special dinner vlog. आज की वीडियो बेसिकली एक रेसिपी वीडियो है। हमने अपने न्यू नेबर्स को डिनर पे इनवाइट किया था। इस छोटी सी गेट टुगेदर में जो भी मेन्यू मैंने रेडी किया, जो उनकी recipes थी, आज सब कुछ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिकॉज ऑफ अ रीज़न अपने नेबर्स को इस बार मैं आपके साथ इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकती, नेक्स्ट टाइम पक्का। जब भी हम कोई स्पेशल मील रेडी करते हैं तो उसमें Main Course के साथ साथ Snacks और Dessert भी होता है। तो Dessert हमेशा ही मैं सबसे पहले रेडी करके रखती हूँ। अगर आपने मेरा किटी पार्टी व्लॉग देखा होगा तो उसमें आपने देखा था कि विंटर्स के दिन थे और मैंने एक रात पहले ही गाजर का हलवा रेडी करके रख लिया था। लेकिन अभी मौसम है गर्मी का, तो कुछ भी Dessert हो लेकिन ठंडा ठंडा खाना ही अच्छा लगता है। तो सबसे पहले मैं इसी को रेडी करके फ्रिज में रख दूँगी, रात तक ये बिल्कुल ठंडा हो जाए। मॉर्निंग में ग्यारह बजे के अराउंड मैंने कुकिंग शुरू कर दी थी। एक कप पानी में आधा कप चीनी डाल के अलग से बॉईल करने के लिए रख दिया है। चीनी अच्छे से घुल जाए उसके बाद पाँच चार मिनट इसे और पका लेंगे। दूसरी साइड मैंने दो कप दूध के लिए हैं, उसमें से कुछ दूध मैंने निकाल के अलग रख लिया है। इसमें हम कॉर्न स्टार्च मिक्स करेंगे। दो कप दूध है तो एक कप मैंने यहाँ पे शुगर ली है। इसके बाद इसी दूध में मैंने आधी कटोरी मलाई की डाली है। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस अब थोड़ी थोड़ी देर में दूध को चलाते रहिए ताकि दूध की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हो जाए। फ्लेवर को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब जो दूध हमने अलग से कटोरी में निकाल के रखा था उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। प्लेन कॉर्न स्टार्च के अलावा आप फ्लेवर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे कि आप कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप ऐसे भी नॉर्मली बनाएं तो भी ये डिश बहुत बढ़िया बनती है। पानी में जो चीनी हमने मिलाई है उसकी चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी को उसमें डिसॉल्व होने देना है और पाँच चार मिनट और पका लेंगे। उसके बाद उतार के साइड रख देंगे। दूध में कॉर्न स्टार्च मिलाते वक्त फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है और लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट हम इसको और पका लेंगे। आज के व्लॉग में बच्चे आपको बिल्कुल साइलेंट ही मिलेंगे क्योंकि उनके टेस्ट वगैरह चल रहे हैं, तो मैंने उनको किसी भी तरह से बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया। डिनर की तैयारी देखकर आज ब्रेकफास्ट में सबने सिर्फ फ्रूट्स लिए, क्योंकि मैं किचन में फुली बिजी थी तो मैंने लंच भी अलग से बनाने की कोई खिदमत नहीं की। जो लेफ़्ट ओवर था वही आज मैं सबको सर्व करूंगी। चलिए सबसे पहले स्वीट डिश रेडी करके फ्रिज में रख देते हैं। ग्लास का एक फ्लैट आपको बर्तन लेना है, उसमें हम डालेंगे रस्क। रस्क हम सभी नॉर्मली चाय के साथ खाते हैं, तो जो भी साइज़ आपके पास अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके ऊपर डालेंगे हम शुगर सिरप जो हमने बना के रखा है। शुगर सिरप को आप थोड़ा सा गर्म ही डालें, बहुत ठंडा होने ना दें। इसके बाद जो दूध की रबड़ी हमने बनाई है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। इसी तरह से हम एक लेयर और रेडी करेंगे।
आप चाहें तो दो लेयर्स और चाहें तो तीन लेयर्स भी रेडी कर सकते हैं। प्रोसीजर बिल्कुल सेम रहेगा, पहले शुगर सिरप, उसके बाद रबड़ी। गार्निश कर सकते हैं अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट के साथ। आप चाहें तो इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, वो भी देखने में और खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो बस अब इसे फ्रिज में रख देना है, शाम तक ये बिल्कुल सेट हो जाएगी, बिल्कुल ठंडी हो जाएगी। तो अभी मैं Snacks आइटम्स को मैरिनेट कर दूंगी। तीन तरह के स्नैक मैंने इस मेन्यू में ऐड किए हैं, एक वेजिटेरियन है और दो नॉन वेजिटेरियन। जो लोग वेजिटेरियन हैं वो नॉन वेज वाले पार्ट को स्किप कर सकते हैं। तीनों Snacks में से किसी भी स्नैक को मैं फ्राई नहीं कर रही हूँ, तीनों को मैं अवन में रोस्ट करके ही बनाऊंगी। तो अभी मैंने इस बर्तन में प्याज, शिमला मिर्च और मशरूम लिए हैं। आप चाहें तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने पनीर को मेन मील में रखा है, इसीलिए Snacks में उसको कट कर दिया था। मैरिनेशन के लिए इसमें डाला है थोड़ा सा दही, साथ ही डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट डाला है, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा वाइट पेपर डाला है और साथ ही डाली है थोड़ी सी फ्रेश क्रीम। बस इन सभी सब्जियों को इन मसालों के साथ कोट करके साइड रख दीजिए। जब भी आप रोस्ट करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम टू मिनिमम इनको एक घंटा आप मैरिनेट करके ज़रूर रखें। दो सेम कलर के बोल हैं मेरे पास, तो एक में मैंने मैरिनेट कर दिया है मशरूम, दूसरे में मैरिनेट कर रही हूँ बोनलेस चिकन, चिकन मलाई टिक्का के लिए। चिकन मलाई टिक्का में दो मैरिनेशंस जाती हैं, तो पहली मैरिनेशन में जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ नमक जाएगा, गरम मसाला पाउडर और साथ में काली मिर्च का पाउडर। इन सबको मिला के आधे घंटे के लिए साइड रख दीजिए। एक बजे के अराउंड आज सबने लंच कर लिया था। जैस्मिन के लंच में आज कर्ड सैंडविच था, उसने अपना सैंडविच बनाया और लेके चली गई। बाकी सबको मैंने चपाती के साथ पिछले दिन का लेफ्ट ओवर ही सर्व किया। चलिए रेडी कर लेते हैं चिकन मलाई टिक्का के लिए सेकंड मैरिनेशन। उसके लिए हमें चाहिए होगा दही, साथ ही मैंने डाला है इसमें मोज़रेला चीज़। उसके अलावा हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम। तो फ्रेश क्रीम आप घर पे भी बना सकते हैं या फिर आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। तीनों चीज़ों को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है हरी मिर्च का पेस्ट, साथ ही इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा धनिया डाला है बारीक बारीक काट के, थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाला है। नमक हम पहले भी डाल चुके हैं तो उसके हिसाब से ही डालिए। साथ ही मैंने इसमें डेढ़ चम्मच के करीब डाला है चिब्बड़। चिब्बड़ जिन लोगों को नहीं पता, ये एक तरह का फ्रूट होता है जिसे क्यूका मेलन भी कहते हैं। रेस्टोरेंट्स वगैरह में भी इसका यूज़ किया जाता है चिकन वगैरह को बिल्कुल सॉफ्ट बनाने के लिए। इसके अलावा इसका इस्तेमाल जूस और सूप वगैरह में भी किया जा सकता है। अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। चीज़ वगैरह भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाना चाहिए। उसके बाद इसमें चिकन डाल के अच्छे से इसको कोट कर लेंगे और साइड रख देंगे तकरीबन तीन चार घंटे के लिए। और स्टफ़ी को कभी कोई मतलब नहीं होता इस चीज़ से कि मैं आज कितनी बिज़ी हूँ या मैं फ्री हूँ, उसे खाना हाथ से ही खाना है। जोई टू मंथ्स का है लेकिन अपना खाना खुद फटाफट से खा जाता है। लेकिन स्टफ़ी की आदतें बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, काफ़ी हद तक इसके लिए मैं खुद ही रिस्पॉन्सिबल हूँ। Snacks में चिकन मलाई टिक्का के साथ साथ रोस्टेड चिकन भी बनाऊंगी। इसमें भी दो मैरिनेशंस ही जाएंगी। तो पहली मैरिनेशन में सिर्फ नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट और साथ में लेमन जूस जाएगा।
तंदूरी चिकन की सेकेंड मैरिनेशन में दही जाएगा, साथ ही जाएगा कलर के लिए देगी मिर्च का पाउडर, साथ ही थोड़ा सा डालेंगे इसमें रेड चिली पाउडर, गरम मसाला पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, नमक हम पहले भी डाल चुके हैं। उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, तंदूरी चिकन का मसाला डालेंगे, छोटी इलायची का पाउडर डालेंगे, साथ ही इसमें डालेंगे क्रश करके कसूरी मेथी। तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें मस्टर्ड ऑयल भी डाला है। बस अब अच्छे से सब चीज़ों को मिला लीजिए और चिकन को इसके साथ कोट करके दो तीन घंटे के लिए साइड रख दीजिए। जब भी हमको डिनर प्लान करते हैं और दो तीन आइटम्स अगर हम अवन की रख देते हैं तो हमारा काम काफ़ी कम हो जाता है। मैरिनेशन तक ही काम है, उसके बाद तो आपको सिर्फ अवन में लगाना है और निकालना है। इनसे मिलिए छुटकू, जो लोग अभी तक नहीं मिले हैं। कुछ लोग नाम पूछ रहे थे कि नाम क्या रखा है, तो नाम रखा है Joey, J O E Y. Main course में मैंने दो आइटम्स रखी हैं, दाल महारानी और साथ ही बनाएंगे पनीर। और दाल महारानी बनाने के लिए मैंने साबुत मूंग और उड़द की दाल को तीन चार घंटे के लिए भिगो दिया था और साथ ही भिगो दिया था चना दाल। तीनों की क्वांटिटी मैंने एक बराबर ली है। आधा कप उड़द दाल, आधा कप चना दाल और आधा कप ही मूंग दाल ली थी। इलेक्ट्रिकल कुकर में ही मैं इसे बॉईल करने के लिए रख रही हूँ और साथ ही इसमें डाल रही हूँ कुटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही इसमें डालेंगे नमक, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाला है। दाल चढ़ा के चलिए पनीर रेडी कर लेते हैं। पनीर मसाला बना रही हूँ। टेस्ट थोड़ा डिफरेंट होता है क्योंकि इसमें ना प्याज जाएगा ना लहसुन जाएगा। इसमें हम ग्रेवी बनाएंगे शिमला मिर्च और टमाटर से। सबसे पहले ऑयल में सूखी लाल मिर्च, ज़ीरा, धनिया और साथ ही अदरक के कुछ बड़े-बड़े टुकड़े काट के डाल दिए हैं। उसके बाद डाल देंगे इसमें कटी हुई शिमला मिर्च। दो तीन मिनट के लिए शिमला मिर्च को हम सौटे कर लेंगे। उसके बाद एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लेना है, उसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर डाल के तीनों को अच्छे से घोल लेना है। शिमला मिर्च थोड़ी कुक हो जाए उसके बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें डालेंगे हरे धनिए की थोड़ी डंडियाँ। इनका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। हल्का सा इन्हें सौटे कर लीजिए। अभी ग्राइंडर जार में मैंने चार पांच बड़े बड़े टमाटर लिए हैं। उसके बाद इसमें डाल दिया है शिमला मिर्च। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से हम ग्राइंड करके एक प्योरे रेडी कर लेंगे। टमाटर कच्चे हैं, शिमला मिर्च थोड़ी पकी हुई। टमाटरों को भी हम बाद में पकाएंगे ज़रूर और इस सब्जी का थोड़ा टैंगी सा टेस्ट आता है। अभी पैन में थोड़ा सा बटर डाला है, साथ ही वो मसाले डाल दिए हैं जो कटोरी में हमने पानी में घोल के रखे थे। उसके बाद वो प्योरे डाल देंगे जो अभी अभी हमने ग्राइंड किया है। कम से कम भी आठ से दस मिनट लगेंगे इस ग्रेवी को पकने के लिए।
ग्रेवी पक जाए उसके बाद इसमें कटे हुए पनीर के टुकड़े डाल देंगे। अब पनीर को आप तवे के ऊपर भी रोस्ट करके डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे रॉ पनीर का ही इस्तेमाल किया है। पनीर मसाला का टेस्ट बढ़ाने के लिए ऑब्वियसली मलाई या फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। हरे धनिया के साथ गार्निश करना चाहें तो हरे धनिया के साथ गार्निश कर सकते हैं, अदरवाइज इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। बूंदी रायता बना के फ्रिज में मैंने रख दिया है ठंडा होने के लिए। दाल को तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए देसी घी का इस्तेमाल किया है, थोड़ा सा मैंने इसमें बटर भी डाला है। दो लौंग डाले हैं, थोड़ी सी दालचीनी डाली है। प्याज डाल देंगे बारीक कटा हुआ, उसे ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना है थोड़ा सा, थोड़ी सी जिसमें हरी मिर्च भी हो। टमाटर इसमें काट के नहीं डालेंगे, टमाटरों को ग्राइंड करके उनकी प्यूरी रेडी कर लेंगे, वो इसमें डालेंगे। मसाले ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हम मसाले इसमें डाल चुके हैं, लेकिन फिर भी हल्की सी मैंने हल्दी डाली है, हल्का सा नमक और लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। टमाटर अच्छे से पक जाएं तो इस तड़के को उठा के दाल में डाल दीजिए। दस मिनट तक इसे पकने दीजिए। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे देसी घी का छौंक। तो थोड़ा सा देसी घी, उसमें डाला है थोड़ा सा हींग, ज़ीरा और गरम मसाला पाउडर। सुबह से लेकर शाम तक जब तक मैंने काम किया, सतिंदर सरताज का म्यूज़िक चलता रहा। गर्मी वाला काम तो हो चुका था, अब सिर्फ अवन का काम बाकी था। मैंने शावर लिया, उसके बाद वापस किचन में आई और अवन का काम स्टार्ट किया। वन बाय वन मैंने सब चीज़ों को रोस्ट करना शुरू किया। सबसे पहले मैंने मशरूम रोस्ट किए, उसके बाद मैंने तंदूरी चिकन बनाया, उसके बाद मैंने चिकन मलाई टिक्का भी बना के रख लिया। ठंडा होने पर यही चीज़ें दोबारा अवन में गर्म की जा सकती हैं, लेकिन मेरी किचन ओपन है, गेस्ट बैठे हों और अवन चलता रहे तो एसी की कूलिंग का कोई फ़ायदा नहीं होता। ओपन किचन होने का ये सबसे बड़ा नुकसान है कि आपको कुकिंग पहले करके रखनी ही पड़ती है, गर्मियों के दिनों में खासकर। अदरवाइज़ आपका ड्राइंग एरिया, आपका डाइनिंग एरिया सभी साथ साथ ही गर्म होते रहेंगे और आप इंजॉय नहीं कर पाएंगे। Dessert भी बहुत अच्छे से सेट हो चुका है और खाने में सच में बहुत टेस्टी था। आप बना के किसी को खिलाएंगे तो कोई जज नहीं कर पाएगा कि ये सच में रस्क से बने हैं। जैसा कि मैंने अपनी वीडियो की स्टार्टिंग में भी आपको बताया कि किसी रीज़न की वजह से इस बार मैं अपने नेबर से आपको इंट्रोड्यूस नहीं करवा पाऊंगी, लेकिन नेक्स्ट टाइम पक्का करवाऊंगी। ये हमारे नए नेबर हैं, पिछले महीने इन्होंने हमें डिनर पे इनवाइट किया था और एक दूसरे के साथ जान पहचान बढ़ाने का, अच्छा बॉन्ड बनाने का डिनर से बेटर कोई ऑप्शन हो नहीं सकता। सो, हम सब ने तो बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया और अब बारी है वीडियो का एंड करने की। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.